Hello friends, welcome to Rakhi home patisserie. यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अभी हम आज एक रेसिपी लाए हैं गणेश चतुर्थी के लिए। हम instant modak बनाएंगे instant Mawa के साथ, homemade Mawa और विथ stuffing. बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी और 10 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने क्या लिया है, ये मिल्क पाउडर है, वन कप मिल्क पाउडर लिया है, ये हाफ कप मिल्क है और ये वन फोर्थ कप शुगर है। आप ये रेशियो ध्यान में रख लीजिए। थोड़ी सी इलायची और मैंने केसर के टुकड़े जो स्ट्रिंग है उनको क्रश किया है। एक फोक या स्पून साथ में चाहिएगा क्योंकि हम विदाउट मोल्ड, बिना किसी मोल्ड के modak बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये मैंने एक फ्राई पैन में ये वन स्पून घी डाला है, वन टेबल स्पून घी। और जब ये घी मेल्ट होगा तब हम इसमें हमारा जो दूसरे ingredients हैं वो ऐड करने वाले हैं। गैस की फ्लेम हमें ये बनाते वक्त पूरे टाइम सिम पे रखनी है, गैस की फ्लेम को मीडियम या फास्ट नहीं करना है। घी पिघल गया है तो अब मैं इसमें मिल्क ऐड कर रही हूँ। जो हमने हाफ कप मिल्क लिया था मैं उसी को ऐड कर रही हूँ और उसको हल्का सा गर्म होने का हम वेट करेंगे। तब तक मैं इसको हिला रही हूँ ताकि जो हमारा मिल्क और घी है दोनों मिक्स हो जाएं। कंप्लीट मिक्स नहीं होंगे लेकिन मिल्क हल्का गर्म होने का वेट करना है। ये देखिए इस तरह से ये हो गया है, मिल्क हल्का गर्म हो गया है। तब मैं इसमें जो एक कप मिल्क पाउडर लिया है वो ऐड कर रही हूँ। अब ध्यान से ऐड कीजिए। अब हम इसको अच्छे से हिलाएंगे। अब बिल्कुल भी बीच में बंद नहीं करना है हिलाना, नहीं तो जो हमारा मिक्स है वो हमारे पेन में स्टिक हो जाएगा, नीचे चिपक जाएगा। ये बहुत ही जल्दी बनने वाले modak की रेसिपी है। हमें कुछ भी बाहर का ingredients नहीं लाना है। मिल्क पाउडर हर घर में अवेलेबल होता है। मिल्क पाउडर का यूज़ करके instant Mawa बना के हम Mawa Modak बना रहे हैं। इसको हिलाते रहिए ये हम। ये देखिए ये कुछ इस तरह से गाढ़ा मिक्स होने लग जाएगा। तब हमको इसको मिक्स करते रहना है। और जब ये इस स्टेज पे आ जाए, हमें ऐसा लगे कि मिल्क पाउडर और मिल्क एक मिक्स बन गया है दोनों का। ये देखिए कुछ इस तरह से गाढ़ा मिक्स हो गया है। तब मैं इसमें थोड़ा सा जो इलायची केसर का क्रश था वो डाल रही हूँ और जो शुगर हमने वन फोर्थ कप ली है वो ऐड कर रही हूँ। यदि आपके पास मेजरिंग स्पून नहीं है तो आप घर में कुछ एक बाउल ले लीजिए, उसी का फिक्स मेजरिंग कर लीजिए कि हाफ बाउल लेना है, वन बाउल लेना है, वन फोर्थ बाउल लेना है, उसके अकॉर्डिंग भी आप इसको बना सकते हैं। अब जैसे ही हम शुगर ऐड करेंगे ये मिक्स थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म में आने लगेगा। ये देखिए।
हमें इसको कंटिन्यू हिलाते रहना है, शुगर को मिक्स होने देना है, इसमें डिज़ोल्व होने देना है, बिल्कुल भी बंद नहीं करना है हिलाते हुए। ये देखिए अब ये लिक्विडी फॉर्म में आ गया है क्योंकि शुगर ने अपना वाटर रिलीज़ कर दिया इसमें, तो ये थोड़ी वाटरी फॉर्म में, लिक्विडी फॉर्म में आ गया है। देखिए अब हमें इसको अच्छे से मिक्स करते रहना है कंटिन्यू सात से आठ मिनट तक, जब तक कि एक डो फॉर्म में हमारा मिक्स नहीं आ जाए, ताकि हम जो इसको modak का मोल्ड देंगे, शेप देंगे, वो होल्ड करके रखे। ये ये देखिए कंटिन्यू छः सात मिनट मैंने हिलाया है, अब ये इस फॉर्म में आ गया है। सारा मिक्स एक साथ एक स्पून से उठा सकते हैं हम, तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए किस तरह से सारा स्पून से चिपक के एक साथ आ रहा है। अब इसको मैंने ठंडा होने के लिए रखा है मिक्स को। अब ठंडा होने के बाद ही आप इसके डो लीजिए और हाथ में बॉल शेप में बना के, ये थोड़ी सी मैंने stuffing ली है काजू और किशमिश की, छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए काजू और किशमिश के, ताकि हम इजीली इसमें फील कर सकें। और कुछ इस तरह से हमें माउंटेन शेप में मोल्ड मोल्ड बनाना है इसका, modak का जो माउंटेन शेप में होता है वैसा हम इसको शेप दे रहे हैं जो मोल्ड में होता है। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसको शेप दे दिया है। बहुत ही इजीली शेप दे पाएंगे हम इसको। बस इस मिक्स को थोड़ा ठंडा होने दीजिए, गरम गरम में हम शेप नहीं दे पाएंगे क्योंकि ये होल्ड नहीं करेगा कोई भी शेप। ये देखिए फिर आप फोक या स्पून की हेल्प से इस पर जो मोल्ड में लाइनिंग होती है वो लाइनिंग इसमें बना लीजिए। तो बिल्कुल मोल्ड से बना हुआ modak लगेगा, हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ी किसी मोल्ड को मार्केट से परचेज़ करके लाने की, और घर पे ही इतने सुंदर modak instant Mawa के साथ instant modak रेडी हो गए, वो भी stuffing के साथ। ये देखिए इससे तकरीबन 220 ग्राम के अराउंड आप modak मिल जाएंगे आपको क्वांटिटी में, 9 से 10 पीस बनेंगे और बहुत ही यम्मी और टेस्टी है। आप ज़रूर बनाइए, गणपति बप्पा को भोग लगाइए और आप भी टेस्ट करिए।